हम हैं the Panchaura news, आपके साथ रहते हैं, आपकी बात कहते हैं।
ये सोने चांदी की लूट की कहानी नहीं है, ये रुपये पैसे की भी लूट की कहानी नहीं है। यहाँ की मिट्टी भी सोने के भाव बिक रही है, इसलिए यहाँ जमकर मिट्टी की डकैती पड़ रही है। जो कुछ Panchaura न्यूज़ ने अभी आपको बताया बिल्कुल भी गलत नहीं है। यहाँ दिन दहाड़े मिट्टी पर डकैती डाली जा रही है। अवैध रूप से जमकर मिट्टी खोदी गई। अच्छी खासी समतल जमीन को अवैध रूप से खोद खोद कर तालाब बना दिया। दरअसल जनपद Kannauj में खनन माफिया प्रस्तावित स्टेडियम की मिट्टी ही खोद कर ले गए। अब स्टेडियम की जमीन गड्ढेदार तालाब नजर आ रही है। सपा नेता इसे सत्ता पक्ष के इशारे पर की गई करतूत बता रहे हैं। Kannauj के गदनपुर बड्डू में करीब 18 एकड़ जमीन पर 50 करोड़ की लागत से स्टेडियम बनाने का प्रस्ताव अखिलेश यादव के मुख्यमंत्री के काल में पास हुआ था। ये हकीकत है। अब जरा ख्वाबों की बात हो जाए, एक अच्छी तस्वीर, जबकि Kannauj के बालक स्टेडियम में दौड़ रहे हों, क्रिकेट मैच चल रहा हो, हरी हरी घास हो, एक Kannauj का अंतर्राष्ट्रीय मानक का स्टेडियम हो। ये ख्वाब ही तो है अभी।
Kannauj में जो है गदनपुर बड्डू एक जगह है, वहाँ पे हमारी 18.32 एकड़ ज़मीन है, जिसमें जो है नया स्टेडियम बन रहा है और उस स्टेडियम से जो है हमें वहाँ युवाओं के लिए एक अच्छी खेल की शुरुआत मिलेगी, जिससे वे बच्चे वहाँ पे प्रैक्टिस करके राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है प्रतिभाग कर सकते हैं।
लेकिन हम आपको हकीकत से रूबरू करवा रहे हैं। जो Kannauj के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है वो किसी से छिपा हुआ नहीं है। एक एक तस्वीर ये बयां कर रही है कि अवैध रूप से खनन हो रहा है। अगर हो रहा है तो दोषी कौन? अधिकारी सो क्यों रहे हैं? जिनके ऊपर जिम्मेदारी है वो अपनी जिम्मेदारी क्यों नहीं निभा रहे हैं? एक लंबी सांस लीजिए और चैन से सो जाइए, क्योंकि चाल, चरित्र और चेहरे की बात चुनावी चस्कों में अच्छी लगती है। हकीकत के हमाम में सब एक जैसे ही नजर आते हैं, और अगर नहीं तो फिर ये हालात क्यों? वैसे भी Kannauj के हाल बद से बदतर हो रहे हैं।
राष्ट्रीय स्तर का स्टेडियम था, जिसका हम लोगों ने प्रयास करके जमीन अधिकृत हो गई थी, किसानों को मुआवजा दे दिया गया था। उसके बाद सरकार कुछ नहीं करा पाई। एक स्टेडियम नहीं, आप देखिए पुरातत्व संग्रहालय बना खड़ा है, बच्चों का सांस्कृतिक लान बना खड़ा है, अगर हम medical college, paramedical college, किसान बाजार, मंडी, दसियों दर्जनों प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो बने खड़े हैं, लेकिन सरकार की इच्छा शक्ति नहीं है। Kannauj को एक दूसरे नज़र से देखा जाता है क्योंकि ये समाजवादियों का गढ़ रहा, यहाँ पर सरकार को कुछ करने में अच्छा नहीं लगता है। जो अधूरे प्रोजेक्ट हैं उनके लिए संघर्ष करते रहे और जल्द ही स्टेडियम जो स्थान है उसी जमीन पे हम लोग बहुत जल्दी धरना प्रदर्शन करेंगे, बैठेंगे।
दरअसल अखिलेश यादव के मुख्यमंत्रित्व काल में जिले में एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्टेडियम का प्रस्ताव पास हुआ था। स्टेडियम के लिए महीनों जगह की तलाश होती रही, लेकिन जमीन न मिलने के कारण स्टेडियम निर्माण अधर में लटका रहा। युवा कल्याण व खेल विभाग को सदर ब्लॉक गदनपुर बड्डू में बड़ी जद्दोजहद के बाद 18 एकड़ जमीन स्टेडियम के लिए मिली। विभाग उस जमीन पर स्टेडियम बनाने की तैयारी कर रहा है, लेकिन भूमाफियाओं की निगाहें स्टेडियम निर्माण शुरू होने से पहले ही इस जमीन पर पड़ गई। कुछ ही दिनों में स्टेडियम की चयनित जमीन एक गहरा गड्ढेदार तालाब नजर आने लगी है। स्टेडियम की जमीन पर खनन के लिए सपा नेता भाजपा पर आरोप लगा रही है। उनका कहना है कि खनन करके मिट्टी हाईवे चौड़ीकरण के लिए बेची गई है। ये प्रशासन पर सत्ता पक्ष के दबाव में कोई कार्यवाही न करने का आरोप भी लगा रहे हैं।
जो माननीय पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी ने Kannauj को एक बड़ी स्टेडियम की सौगात दी थी, वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता सब कुछ खोद गए, खोद के साला बिल्कुल गड्ढा कर दिया है। प्रशासन हाथ पे हाथ रखे बैठा है। जब छोटे मोटे चौकी इंचार्ज और तमाम लोगों से कहिए तो हंस के टाल देते हैं कि आप भी जानते हो जो कुछ हो रहा है बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। जहां बच्चों को, लोगों को खेलने के लिए एक तरफ आप देखिए व्यक्तित्व, एक लोग अच्छा कर रहे थे, Kannauj को स्टेडियम दे रहे थे, दूसरे कुछ कर तो पा नहीं रहे हैं लेकिन वहाँ ताल कर रहे हैं, स्टेडियम को ताल बना रहे हैं।
अब जबकि खबर आपके सामने है, अब जबकि समतल मैदान को खनन माफिया खोद कर ले गए हैं, अब जब ये खबर Kannauj के जिलाधिकारी तक भी पहुंचेगी, लेकिन क्या खनन करने वालों के खिलाफ कार्यवाही होगी? क्या Kannauj के लूटने वालों को आखिर में जनता ही पाठ पढ़ाएगी? सवाल कई हैं, पर उत्तर कोई नहीं है।
खेल प्रेमियों के लिए बनाए जाने वाला स्टेडियम खनन माफियाओं की नज़र में आ गया है। आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि समतल जमीन को किस तरह गड्ढों में तब्दील कर दिया गया है।
The Panchaura news के लिए Kannauj से मुजाहिद मजीदी के साथ उज्जवल चतुर्वेदी की रिपोर्ट।
अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जुड़े रहिए अपने शहरों की खबरों के संसार के साथ, Panchaura न्यूज़ के साथ।